अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक करें और शेयर करें वीडियो को आज बनाने हैं फॉन्नेंट जो कि हम केक की कवरिंग के लिए यूज करते हैं फिगर जो बनाते हैं उसमें भी फॉन्नेंट का थोड़ा यूज होता है फॉन्नेंट बनाना बहुत ही आसान है घर में और आप इस तरीके से फॉन्नेंट बना करके 5-6 महिने के लिए रख सकते हैं ये बिना अंडे का fondant है और बहुत ही अच्छा बनता है इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा आता है तो चले बनाना शुरू करते हैं fondant fondant मनाने के लिए सबसे पहले बड़ा बॉल लेंगे बॉल में डालेंगे फोर टेबल स्पून पानी ये सिंपल जो साधा पानी होता है वो 4 टेबल इस्पून पानी डालेंगे अब पानी में डालेंगे half टेबल इस्पून जिलेटिन ये थोड़ा सा इस तरीके से करेंगे half टेबल इस्पून ये मैंने जिलेटिन ली है इसको पानी के उपर डाल देंगे इस तरीके से करीब 5 से 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही रखा रहने देंगे जिससे की जिलेटिन फूल जाए जिलेटिन को रखे हुए करीब 5 मिनट हो गए हलकी सी फूल गई है आप देख सकते इस तरीके से अब जिलेटिन को डबल बॉयलर पे मैल्ट करेंगे एक भगोने में पानी रखा है गरम करनी के लिए और इस क्लूपोज है मार्केट में भहती आसानी से मिल जाता है है साथ की साथ मिक्स करते जाएंगे इस तरीके से डालेंगे हाफ टेबल इसपून ग्लीसरीन mix कर देंगे और one table spoon इसमें डालेंगे butter इसमें white butter डालते हैं white butter नहीं मिलता है तो yellow butter भी डाल सकते हैं मैंने इसमें yellow butter डाल रही हूँ और butter को भी अच्छे से mix कर लेंगे सभी चीज़ें अच्छी तरीके से mix हो जानी चाहिए आप देख सकते हैं सभी चीज़ें मैट हो गई है गैस को बंद कर देंगे यह देखें इस तरीके से अब थोड़ा सा room temperature पर आने देंगे mixture को उसके बाद इसमें यह icing sugar है यह तीन कब यह market वाली चीनी है वही ली है और उसी कोई लेना है आपको भी क्योंकि गहर की चीनी कितनी भी महीन होती है लेकिन फिर भी उसमें दाना होता है तो उसे अच्छी तरीके से fondant नहीं बन पाता है तो आप market में जो PCV चीनी आती है आइसिंग शुगर आती है वही लें साथ में इसके लिए चाहिए ताइलोस पाउडर ये जिस पे भी आपको केक बनाने का सामान मिलता है उस पे बहुत ही आसानी से सभी सामान मिल जाता है अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है तीन कप भर के चीनी ली है और जरूरत होगी तो PCV चीनी और ले लेंगे हम अब इसमें हम थोड़ी-थोड़ी चीनी डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे या तो आप इसको सिलिकोन मैट पे डालने या फिर किचिन सरफेस पे ही इस तरीके से कर सकते हैं पहले चीनी डालूँगी थोड़ी सी और जो मिक्सर है उसको अब इसमें हम थोड़ी-थोड़ी चीनी मिलाते जाएंगे इसमें करीब हाफ कप चीनी और मिलाई है और साथ ही इसमें मिलाएंगे 2.5 टीस्पून टाइलोस पाउडर 2 टीस्पून टाइलोस पाउडर को मिलाएंगे पहले फिर अगर जरूवत पड़ीगी तो हाफ टीस्पून नो मिलाएंगे अब इसको अच्छी तरीके से चीनी को इसमें मिक्स करते जाएंगे और जितनी जरूवत पड़ीगी उतनी चीनी और मिलाते जाएंगे इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे और देखे टाइलोस पाउडर डालते ही ये बनना शुरू हो जाता है कित अच्छे से बनना शुरू हो गया जब तक टैलोस पाउडर नहीं डालेंगे तब तक इस तरीके से ये बनना शुरूर नहीं होता है अच्छी तरीके से आप चाहिए तो इसमें वैनिला एसेंस भी डाल सकते हैं इसमें थोड़ी सी चीनी और डालेंगे जढ गड़ोस अपड़ी इसमें करीब 3.5-4 कप चीनी लग गई है और इसमें जितनी चीनी आसानी से मिल जाए उतनी चीनी मिलानी चाहिए एक्स्रा चीनी नहीं मिलानी चाहिए नहीं तो जो fondant है वो एकदम कलक हो जाएगा half teaspoon के करीब टाइलोज powder और मिला देंगे यह देखें कितनी अच्छी तरीके से फॉंडन तयार हुआ है यह फॉंडन तयार हो गया है अब इसको clean wrap में pack करके रखेंगे कम से कम 6-8 घंटे के लिए या 8-10 घंटे के लिए इसको clean wrap में pack करके रखेंगे बिल्कुल भी air नहीं पहुचनी चाहिए इसमें और उसके बाद इसको use में ले सकते हैं जो भी आपको बनाना हो जो भी design आपको बनानी हो तो आप उसको design बनाने के लिए ले सकते हैं यह देखें कितनी अच्छी तरीके से खिच रहा है यह देखें हाथ में से भी एकदम साफ हो गया है अपने आपी मैंने हाथ धुए भी नहीं अभी ऐसा होना चाहिए जैसे कि जो पोडियों का आटा होता है उससे थोड़ा सा टाइट यह देखें इस तरीके से होना चाहिए आट से दस घंटे के बाद इस फॉंडेंट को यूज करेंगे क्लिन रेप के उपर हलका सा मखन लगाएंगे और इसके उपर आप फॉंडेंट को रव देंगे और अच्छी तरीके से पैर पर देंगे इसमें बिल्कुल भी एयर नहीं जानी चाहिए इस तरीकी से रेप करके इसको double wrap और करदें इस तरीके से pack करके रख दें अब इसको 8-10 घंटे के लिए room temperature पर ही छोड़ देंगे लेकिन जहाँ पर धूपाई वहाँ ना रखें ठंडी जगे हो वहाँ पर इसको रख दें और इस fondant को आप 5-6 महिने के लिए यूज कर सकते हैं 5-6 महिने के लिए रख सकते हैं अगर आप धंग से रैप करके रखेंगे तो आपका fondant जल्दी खराब नहीं होगा और आप ज्यादा टाइन के लिए इसको यूज कर सकते हैं अगर फॉंडेंट को रखी हुए करीब आट-दस घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं एक दम कलक हो गया एक दम कलक हो गया रखे-रखे तो यह fondant बन करके तयार है अब हमें इसको जब यूज करना है तो इसमें से हम थोड़ा सा fondant लेंगे इस तरीके से जितना भी यूज करना है आपको उतना और इसको इस तरीके से मलेंगे देखे जितने अच्छी तरीके से मेलेंगे उतने अच्छी तरीके से स्ट्रेच हो गई है अगर आपको लगता है कि हाथ में चिपकड़ा है तो हाथ में हलका सा वाइट बटर या शॉर्टनिंग आती है इसके लिए इसपेशली वो लगा सकते हैं नहीं तो हलका सा मक्खर लगा लें यह देखे कितना एकदम स्मूध फॉर्टनिंट बन करके तयार हुआ है देखे वह कितनी अच्छा स्ट्रेच हो रहा है यह देखे कि इतना कालक है और एकदम यह सॉफ्ट है यह फॉर्ञन बन करके तयार हो गया है बहुत ही अच्छा कंदम बन करके तयार हुआ है आप जब hivy फॉर्टन्यन को उठा करके रखे जब भी आपको यूज्द नहीं करना हो तो इसको अच्छी तरीके से पैक करके रखें, जिसे कि इसमें एर ना पहुंचे, अगर एर पहुंचती है तो यह जल्दी खराब हो जाता है, एक डिब्बे में करके, आप रूम टेंपरेचर पर ही रख सकते हैं, वस धूप नहीं आनी चाहिए, फ्रिज में नहीं रखना है इसको, फ मैं आज की चिन बब आये, फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ